Welcome students. Today we are start a new chapter courage and <clears throat> truthfulness. Okay, means क्या होता है? एक साहस और सत्यवादिता। यानी करेज मीन्स होता है साहस और ट्रुथफुलनेस मीन्स होता है सत्यवादिता। इस चैप्टर के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे और आप यहाँ देख सकते हैं कि क्वेश्चन आंसर्स भी जो हैं वो इसमें साथ साथ में टेक है, तो आप इसमें उसको नोट कर सकते हैं। तो चलते हैं हम आगे। Courage is the quality of mind which enables one to face danger and difficulties with uh, firmness and without fear. यानी जो साहस है उसको वो साहस जो क्या होता है, क्वालिटी ऑफ माइंड, दिमाग का एक क्वालिटी होती है जो हमारे फेस को डेंजर और डिफ़िकल्टीज़ को क्या है एक फ्रेम में और किसी भी फेयर के आगे चलता है। It is a good trait of one's character. और एक ये क्या होता है, कैरेक्टर के जैसे होता है। To be courageous one has to be truthful and honest with strong will power. यानी हमारी जो विल पावर होती है वो क्या होती है, स्ट्रॉन्ग होती है, किससे, ट्रुथफुल से और ऑनेस्ट से। Courage is not something that can be taught to you through lessons, courage the way of life. यानी जो साहस होता है वो कुछ नहीं है, लेकिन जो हम सोचते हैं वो एक सीख होता है, और जो करेज है वो एक ज़िंदगी का क्या है, एक रास्ता है। साहस it can be cultivated we adopting certain good habits in life. Good environment is very necessary in to make a child courageous. यानी हम अगर अपने आसपास के वातावरण को देखें तो एनवायरनमेंट में क्या होता है, एक नेसेसरी कोई भी ऑर्डर जो चलता है बच्चों के में, बच्चों में एक साहस, एक थोड़ा बहुत साहस जो है बच्चों में होता है। Lives of great person who showed extraordinary courage help you a lot of make of your courageous courageous and truthfulness. यानी कि जहाँ हम रहते हैं, महान लोग आपने देखा होगा रहते हैं, वो क्या होते हैं, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करेज उनमें होता है, साहस होता है, जो क्या करते हैं, एक, एक सत्यवादिता जीवन को एक निर्माण करते हैं। ठीक है। Fire fighters risk their lives by going into burning building to save the lives of the people trapped inside. यानी जो फायर फाइटर्स होते हैं, आपने देखा होगा अगर कहीं आग लग जाती है तो वो अपनी जान पे खेल के भी वहाँ उसको क्या करते हैं, उस, उस आग को बुझाते हैं। Policeman and armed force risk their lives while discharging their duties for the safety and security of the country. यानी पुलिसमैन और जो आर्मी मैन होते हैं, आपने देखा होगा अलग-अलग जो उनके सामने प्रॉब्लम्स होती हैं वो उनको दूर करते हुए हमारी कंट्री की ये जो है वो रक्षा करते हैं। Doctors and media person show extraordinary courage when they do do their duty by duty by endangering their lips. अब आपने डॉक्टर और मीडिया पर्सन्स को देखा होगा, वो भी एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी साहस दिखाते हैं और अपना काम करते हैं ऑनेस्टली। आपने देखा होगा अभी कोरोना में भी जो है डॉक्टर्स और मीडिया पर्सन ने जो है अच्छा काम किया है और पुलिसमैन ने भी। They are able to be to do so because they have given training to से सर्व द कंट्री ऑनेस्टली. और उनके लिए ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है और बताया जाता है कि आप कंट्री के लिए एक अच्छा काम ईमानदारी से करें। The real test of courage is in our daily lives. It takes courage to speak the truth as people tell lies it hide their weakness. और क्या होता है हमारी लाइफ में जो है डेली लाइफ में एक साहस आपने देखा होगा, जो अपनी साहस का जो है डेली टेस्ट लेते हैं यानी चेक करते हैं और बोलते हैं कि हम हमेशा जो है सच बोलेंगे, लेकिन कभी-कभी जो हमारी बैक वीकनेस होती हैं, कमजोरियां होती हैं, उसकी वजह से हमें कभी-कभी एक छुपा हुआ झूठ या थोड़ा झूठ बोलना पड़ता है। It takes courage to speak our mind and not stay silent simply because we are afraid that other people might not agree with us. यानी आपने देखा होगा हमारा दिमाग जो है बोलता कुछ है लेकिन एक मूक दर्शन यानी साइलेंटली कुछ ना कुछ करता है। Of course of here there will be conflicting views and of course conflict is unpleasant, but not speaking your mind can lead to quite un, uh, unpleasant situations. यानी आपने देखा होगा कि हमारा जो दिमाग होता है वो को बोलते समय करते समय कुछ करता है और बोलता कुछ और है, ठीक है। Sometimes we keep silent and do not speak the truth simply because the other person may be annoyed with us, but remind remember hiding truth can cause suffering to others. We can to courageous और we speak to the truth. और हम जो एक सिंपली सच बोलते हैं उस सच के आगे हमारा जीवन जो है आगे चलता है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आगे पार्ट टू में इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी आप कर सकते हैं, तब ताकि उनके पास भी ये वीडियो पहुंचे।